ऑस्ट्रेलिया से नए माल का आयात शुरू होने, घरेलू स्तर पर बिजाई की प्रक्रिया शुरू होने, त्योहारी सीजन के समाप्त होने तथा पीली मटर का भारी आयात जारी रहने से देशी चना के दाम में अब नरमी का माहौल बनने लगा। बड़ी बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने भारत को ऑस्ट्रेलियाई चना का शिपमेंट शुरू कर दिया है। वहां इस बार देशी चना का शानदार उत्पादन होने की उम्मीद है, इसलिए भारत को अच्छी मात्रा में इसका निर्यात किया जा सकता है। व्यापार जानकारों के अनुसार सितंबर के आरंभ में एक समय चना का भाव तेजी से उछलकर आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल के नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था, जिसमें अब 10 प्रतिशत से अधिक की गिरावट आ चुकी है। दिल्ली में चना का दाम मई के आरंभ में करीब 6,300 रुपये प्रति क्विंटल चल रहा था, जो सितंबर तक आते आते उछलकर 8,000 रुपये प्रति क्विंटल को पार कर गए, लेकिन अब गिरावट 7,200 रुपये प्रति क्विंटल के आसपास आ गया है। ऑस्ट्रेलिया से आयातित नए चने का कारोबार 7,200 से 7,300 रुपये प्रति क्विंटल के मूल्य स्तर पर मुंबई में हो रहा है, जबकि तंजानिया पूल का चना 6,500 से 6,600 रुपये पर उपलब्ध है। आई ग्रेन इंडिया के डायरेक्टर राहुल चौहान के अनुसार ऑस्ट्रेलिया में इस बार चना का बम्पर उत्पादन होने वाला है और विशाल मात्रा में इसके आयात के लिए अगाऊ सौदे, फॉरवर्ड ट्रेनिंग भी हो रहे हैं। इस बार वहां चना की क्वालिटी भी पिछले एक दशक में सबसे अच्छी मानी जा रही है। ग्रेन कार्प एवं बिटेरा जैसी बड़ी कंपनियां भारत को त्योहारी सीजन के समाप्त होने से चना की मांग सामान्य हो गई है, जिससे कीमतों पर दबाव पड़ने लगा है, लेकिन चना की बिजाई थोड़ी पिछड़ रही है। विशाल आयात के कारण चना के दाम में आगे और नरमी आ सकती है। अप्रैल से अगस्त 2024 के दौरान भारत में करीब शून्य दशमलव आठ सात लाख टन चना मंगाया गया, जिसमें ऑस्ट्रेलियाई चना की भागीदारी पचहत्तर हजार टन के करीब रह। आगामी समय में वहां से भारी मात्रा में इसका आयात होने का अनुमान है। Bureau report, market times TV.